How to fix OnePlus Nord 2 front camera not flipping problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वन प्लस की डिवाइस में front camera not flipping problem solve कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों यदि आपका जो कैमरा है फ्रंट कैमरा की तरफ फ्लिप नहीं कर रहा है तो कैसे इसको फिक्स कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों जब भी हम कैमरा ओपन करते हैं वहाँ पे दोस्तों आपको देखने को मिलेगा कैमरा का यहाँ पे फ्लिपिंग बटन, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्लिपिंग बटन जो है आपको दिखाई दे रहा होगा लेफ्ट साइड में राउंड करके। तो फ्लिप दोस्तों वही से होते हैं। अभी दोस्तों क्या हो रहा है यहाँ पे कि आप फ्लिपिंग बटन पे तो क्लिक करते हैं लेकिन आपके मोबाइल का जो कैमरा है वो फ्लिप ही नहीं होते, बस टेप किए जा रहे हैं, ठीक है। तो इन केस में दोस्तों आप कैसे जो है सॉल्व कर सकते हैं इस तरीके का प्रॉब्लम को, इस वीडियो पे मैं आपको सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले चीज़ आपको क्या करना है, आपको मोबाइल रिस्टार्ट करना है। पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करें और रिस्टार्ट कर दीजिए। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों दोबारा से रिट्राई करके देखें, अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है ठीक है, अगर नहीं हो रहा है प्रॉब्लम सॉल्व तो जाइए नेक्स्ट सॉल्यूशन। उसके लिए आपको सेटिंग ओपन करना है, उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है, ऐप्स एंड नोटिफिकेशन पर जाना है, सी ऑल ऐप्स पर क्लिक करना है और उसके बाद कैमरा ओपन कर लेना है, ठीक है। तो कैमरा ऑप्शन को ओपन करें और उसके बाद स्टोरेज एंड कैश पर जाए, क्लियर स्टोरेज पर क्लिक करें, ओके करते हुए आप इसको बैक कीजिए। ओके करने के बाद आपको चेक करना है आपका परमिशंस, मेक श्योर सारे परमिशन आप इनेबल करें। परमिशन इनेबल करने के बाद आप बैक कीजिए और दोबारा से रीचेक करके देखिए। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो दोस्तों अच्छी बात है, अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो आप मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट करें। उसके लिए आपको power button press and hold करना है, पावर ऑफ के जो बटन है उसमें दो सेकेंड क्लिक करके रखना है और ओके कर देना है। जैसे ही दोस्तों ओके करेगा आपका फ़ोन स्विच ऑफ हो जाएगा, रिबूट हो जाएगा, ठीक है, सेफ मोड पे रिबूट हो जाएगा और उसके बाद आप दोबारा से रीचेक करके देखिए। तो दोस्तों इस बार अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है, अगर दोस्तों अभी भी आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो आप जाइए सेटिंग, स्क्रॉल डाउन करें, उसके बाद सिस्टम पर जाके आपको सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है। सिस्टम अपडेट पर क्लिक करें और सॉफ्टवेयर को अपडेट करें। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद दोबारा से चेक करके देखें कि प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। अगर सॉल्व हो जाता है ठीक है, अगर नहीं हो रहा है प्रॉब्लम सॉल्व तो दोस्तों आपको दोबारा से सिस्टम पर जाना है, रीसेट पर क्लिक करना है, इरेज ऑल डेटा पर क्लिक करके मोबाइल के कंप्लीट डेटा को इरेज करना होगा with mobile password. Erase all data पे क्लिक करें और मोबाइल पासवर्ड भर दे और आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा, ठीक है। तो फैक्ट्री डेटा रीसेट करने के बाद आपका ये प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.